नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ममता बनर्जी के राज्य में मुसलमानों के तांडव की। इस तांडव के कारण ममता बनर्जी के अंदर जो तुष्टिकरण की नीति थी उसकी पोल खुलने की और पश्चिम बंगाल के हिंदुओं के अंदर पनप रहे उस गुस्से की, जिसके कारण ममता बनर्जी को अपना जो मिशन है वो फेल होता दिखाई पड़ रहा है। ममता बनर्जी बुरी तरह से फंस गई हैं और इसके कारण पश्चिम बंगाल में एक अलग तरीके की स्थिति पैदा हो गई है। आज उसी की बात करेंगे। तो शुरू करते हैं पश्चिम बंगाल में मुसलमानों के तांडव से, क्योंकि nupur sharma की टिप्पणी जो आई उसके बाद पूरे देश में अलग-अलग जगहों पर प्रदर्शन हो रहे हैं और उस प्रदर्शन में पश्चिम बंगाल, झारखंड और उत्तर प्रदेश तीनों जगह की कार्रवाई अलग-अलग तरीके से है। जहां उत्तर प्रदेश में सीएम योगी आदित्यनाथ कड़ा एक्शन ले रहे हैं, कॉन्स्पिरेटर के घरों पर बुलडोजर चला रहे हैं, गुंडा एक्ट के तहत, गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई हो रही है, इसकी संपत्तियों को जब्त किया जा रहा है और सार्वजनिक संपत्ति का जो नुकसान पहुंचा है उसकी भरपाई इन्हीं दंगाइयों के संपत्ति से की जा रही है। तो दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी अपने पुराने तुष्टिकरण की नीति में लगी हुई हैं। पश्चिम बंगाल में लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहा है। शुक्रवार में यानी कि जुमे की नमाज के बाद जो हंगामा देखने को मिला उसके बाद से लगातार वहां पर प्रदर्शन जारी हैं। जुमे की नमाज के बाद मुसलमानों ने पश्चिम बंगाल के अलग-अलग एरिया में, Howrah में, Murshidabad में, 24 परगना में हर जगह पर तांडव मचाया। थाने में हमला किया, पुलिस वालों पर पत्थरबाजी की और एक दहशत का माहौल पैदा करने की कोशिश की। ममता बनर्जी ने पहले अपील की कि आप लोगों को प्रदर्शन करना है तो दूसरे राज्यों में जाकर प्रदर्शन करें। आप लोगों का मतलब यहां पर मुसलमानों से था, यानी पश्चिम बंगाल में शांति बनाए रखें और दूसरे स्टेट में जाकर हंगामा करें, क्योंकि पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी का मुस्लिम प्रेम जगजाहिर है। लेकिन अगर सांप को दूध पिलाओगे तो उसके जहर का भी आपको खामियाजा भुगतना पड़ेगा, जहर भी पीना पड़ेगा। और यही स्थिति पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की हो गई। ममता बनर्जी ने लंबे समय से मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति पश्चिम बंगाल में की और इसी का परिणाम अब सामने दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि प्रशासन कमजोर होगा तो दंगाइयों का, जिहादियों का मनोबल भी उसी स्तर पर बढ़ेगा। और यही स्थिति हुई जबकि शुक्रवार के बाद शनिवार को भी पश्चिम बंगाल में मुसलमानों ने भारी प्रदर्शन किया, नारेबाजी की, हिंसक घटनाएं सामने आई, पत्थरबाजी की, कई जगह पर गाड़ियों में आग लगाई और पुलिस के साथ भी मुठभेड़ हुआ, जिसमें पुलिस वाले भी घायल हुए, उसके ऊपर पत्थर फेंके गए, थानों पर हमला किया गया। यहां तक कि रविवार के दिन भी पश्चिम बंगाल की स्थिति कुछ ऐसी ही रही। धीरे धीरे ये पश्चिम बंगाल में मुसलमानों का प्रदर्शन बढ़ता गया और ममता बनर्जी बैकफुट पर दिखाई दी। ममता बनर्जी को समझ में नहीं आ रहा था कि अब करे तो क्या करे, क्योंकि उनके सामने एक तरफ कुआं है तो दूसरी तरफ खाई है, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे कि आखिरकार ममता बनर्जी कैसे फंस गई। लेकिन रविवार को, इतवार के दिन जिस तरीके से मुसलमानों ने तांडव मचाया, उसके कारण पश्चिम बंगाल में हिंदुओं के अंदर भारी गुस्से का माहौल पैदा हो गया। एक तरफ इन लोगों ने हिंदुओं को डराने की कोशिश की तो दूसरे तरफ हिंदुओं को लगने लगा कि ये मसला अब राजनीतिक नहीं है बल्कि धार्मिक है और धार्मिक मसले पर राजनीतिक विचार काम नहीं आएगा, क्योंकि मुसलमानों ने Murshidabad में प्रदर्शन किया, South 24 Parganas में प्रदर्शन किया और Nadia में तो हालात ऐसे हो गए कि इन लोगों ने वहां पर एक रेलवे स्टेशन पर लोकल ट्रेन के ऊपर पथराव करना शुरू कर दिया। ये ट्रेन के ऊपर पथराव करने का मतलब था कि आपकी लड़ाई प्रदर्शन कर रहे हैं, जो आपकी लड़ाई प्रशासन या सरकार से नहीं है, आप मांग सरकार से नहीं कर रहे हैं, बल्कि मुसलमानों का मकसद हिंदुओं के खिलाफ जिहाद छेड़ने जैसा था। उस ट्रेन पर बैठे हुए हिंदू दहशत में आ गए और कई लोग घायल भी हुए। ट्रेन पर पत्थरबाजी की गई और उसके बाद पश्चिम बंगाल का माहौल बिल्कुल ही डरावना हो गया है और इसके कारण ही ममता बनर्जी बुरी तरह से फंस गई है, क्योंकि मुसलमानों का मनोबल बढ़ रहा है, उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा रही है और दूसरी तरफ इस ट्रेन पर पथराव के बाद जो हिंदू घायल हुए, जो लोग घायल हुए, वो अलग-अलग इलाकों में इसका प्रभाव देखने को मिला। हिंदुओं के बीच अब एक नए तरीके के विचार पनपने लगा है, क्योंकि जो हिंदू पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ राजनीतिक विचारधारा के स्तर पर खड़े थे, वो अब धार्मिक विचारधारा के स्तर पर ममता बनर्जी के खिलाफ हो गए, क्योंकि ये पूरा प्रदर्शन राजनीतिक मुद्दे पर नहीं है। इससे पहले जब सीएए के खिलाफ प्रदर्शन किया गया था तो वो मसला कुछ और था, क्योंकि नागरिकता संशोधन कानून केंद्र सरकार ने लागू की थी और उस केंद्र सरकार के कानून के खिलाफ राजनीतिक विरोध हो रहा था, यानी एंटी बीजेपी पार्टियां भारत सरकार के उस कानून का विरोध कर रही थी जिसमें मुसलमानों का भी उन लोगों को साथ मिल रहा था, क्योंकि ये पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले अल्पसंख्यकों के लिए था, न कि बहुसंख्यकों यानी मुसलमानों के लिए। इसलिए भारत के मुसलमान पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मुसलमानों के साथ जुड़े और राजनीतिक पार्टियों ने उसका फायदा उठाते हुए भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ इसका इस्तेमाल करने की कोशिश की, जिसमें एक राजनीतिक विरोध दिखाई पड़ रहा था। लेकिन ये मसला पूरी तरह से धार्मिक है। इसमें सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों ने धार्मिक आधार पर मांग की है। nupur sharma ने पैगंबर मोहम्मद के बारे में टिप्पणी की थी, जिसे इन लोगों ने विवादित बताया। हालांकि वो टिप्पणी कई दूसरे जगहों पर की जा चुकी है, कुरान में इसका जिक्र है, हदीस में जिक्र है और अलग-अलग इस्लामिक स्कॉलर भी इस मुद्दे को उठा चुके हैं। लेकिन फिर भी इन लोगों को लगा कि ये हमारे धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़ है और इन लोगों ने अलग-अलग जगहों पर एफआईआर भी दर्ज किया। पश्चिम बंगाल में भी एफआईआर दर्ज हो चुका है, लेकिन इसके बाद जो प्रदर्शन, विरोध, हंगामा और इनके nupur sharma को फांसी देने की, गिरफ्तार करने की मांग की जा रही थी, उसमें पश्चिम बंगाल भी शामिल हुआ। वहां के मुसलमानों ने और ज़्यादा एग्रेसिव तरीके से हंगामा करना शुरू कर दिया। यानी ये मसला हिंदू और मुसलमानों के बीच है। ये मसला पूरी तरह से धार्मिक है, इसका राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि जितनी भी पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दें, एनडीए गठबंधन के कुछ पार्टियों को छोड़ दें, तो जितनी भी पार्टियां हैं उसके सारे मुस्लिम लीडर एक सुर में बात कर रहे हैं। और दूसरी तरफ इस मुद्दे पर भारत के अलावा विदेशों से भी मुसलमान का साथ भारतीय मुसलमानों को मिला। पूरी दुनिया के मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पे खड़े नजर आए, अलग-अलग देशों में भी प्रदर्शन हुए और दूसरी तरफ जो nupur sharma के समर्थन में भी प्रदर्शन हो रहे हैं, उनको समर्थन मिल रहा है। और नेपाल जैसे देश में जो पहले हिंदू राष्ट्र था, अब सेकुलर बना दिया गया कम्युनिस्टों के कॉन्स्पिरेसी के कारण, वहां भी nupur sharma के समर्थन में नारे लगाए गए, प्रदर्शन किए गए। लेकिन अब इस पूरे मसले को देखें तो ये पूरी तरह से धार्मिक मसला हो गया। और ये मसला जब पश्चिम बंगाल में फैलना शुरू हुआ, इन लोगों ने दहशत का माहौल शुरू किया, तो वहां पर दो धारा बन गई है। अब इन लोगों ने थानों पर प्रदर्शन किया, थानों पर हमले किए, कुछ मंदिरों पर भी पथराव की घटनाएं सामने आई है और इसके कारण अब पश्चिम बंगाल के हिंदू एक होते दिखाई पड़ रहे हैं। इन लोगों का मानना है कि ये लोग अपने धर्म के मसले पर एकता दिखा रहे हैं, तो हिंदुओं को भी अपने धर्म के मसले पर एक होना जरूरी है और ममता बनर्जी इसी में फंस गई हैं, क्योंकि ममता बनर्जी के सामने एक तरफ कुआं है तो दूसरी तरफ खाई है। ममता बनर्जी इस बीच बड़े सपने देख रही हैं। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में अपने लिए एक बड़ा आधार देख रही हैं और पश्चिम बंगाल की सियासत से निकलकर वो दिल्ली की राजनीति में आने की कोशिश भी कर रही हैं। उनका मानना है कि अब जो छोटी-छोटी दूसरी पार्टियां हैं उसका साथ लेकर वो विपक्षी गठबंधन के पीएम के दावेदार बने। इसीलिए उन्होंने उत्तर प्रदेश विधानसभा में बिना किसी शर्त के, बिना किसी गठबंधन के अखिलेश यादव के लिए प्रचार भी किया। वो केसीआर से भी मिल रही हैं, शरद पवार से भी मिल रही हैं, स्टालिन से भी मिल रही हैं और अरविंद केजरीवाल से भी मिल रही हैं। यानी कि छोटी-छोटी पार्टियों को इकट्ठा करने की कोशिश कर रही हैं। उन्होंने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर भी 19 छोटी पार्टियों के साथ बैठक करने की बात भी की और इसलिए उनका जो 2024 का एजेंडा है अब पूरी तरह से फंस गया है, क्योंकि पश्चिम बंगाल में जो मुसलमानों ने तांडव मचाया है उसमें उनके साथ समस्या ये है कि अगर वो उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की तरह सख्त कार्रवाई करती है तो उनका मुस्लिम एजेंडा सामने आ जाएगा, मुसलमान उनको वोट नहीं देंगे और वो दूसरी पार्टियों यानी कांग्रेस या वामपंथी पार्टियों के साथ जुड़ना शुरू कर देंगे। और इसलिए ममता बनर्जी वहां पर मुसलमानों के खिलाफ जो प्रदर्शन हो रहे हैं, प्रदर्शनकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई नहीं कर रही हैं। जब इन लोगों ने थाने पर हमला किया, ट्रेन पर हमला किया, फिर भी वो उत्तर प्रदेश की तरह सीसीटीवी फुटेज निकालकर सोशल मीडिया के माध्यम से जैसे भी इन दंगाइयों को तस्वीरें निकालकर इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई उत्तर प्रदेश में की जा रही है, वैसी कार्रवाई नहीं कर पा रही हैं। न ही इनकी संपत्तियों पर कोई भी आंच आ रहा है और न इनको गिरफ्तार किया जा रहा है। ऐसी स्थिति में ममता बनर्जी को लग रहा है कि अगर सख्त कार्रवाई करेंगे तो मुसलमान वहां कांग्रेस या वामपंथी पार्टियों के साथ चले जाएंगे, क्योंकि वो सत्ता में नहीं है तो उसका समर्थन मुसलमानों को है। और दूसरी तरफ वो सख्त कार्रवाई जो नहीं कर रही हैं मुस्लिम तुष्टिकरण के कारण, उसके बाद पश्चिम बंगाल के हिंदुओं के बीच गुस्सा भर गया है। उन लोगों का मानना है जहां-जहां अलग-अलग जगहों पे बातचीत हो रही है, जहां से जानकारी आ रही है, वहां पर हिंदुओं के बीच एक ऐसा माहौल पैदा हो गया है कि ये अपने धर्म के मुद्दे पर ऐसे तांडव मचा रहे हैं, हिंदू मोहल्लों से हजारों की संख्या में निकलकर खौफ फैलाना चाहते हैं, दहशत फैलाना चाहते हैं। तो इसमें अब हिंदुओं को एक होना चाहिए और इसलिए पश्चिम बंगाल की राजनीति भी अब इसी धार्मिक अलगाव का शिकार हो गई है। जिस तरीके से MamataBanerjee दूसरे मुद्दे पर हिंदुओं का भी वोट ले रही थी और मुस्लिम तुष्टिकरण करके मुसलमानों का भी वोट ले रही थी, वो एजेंडा फेल होता दिखाई पड़ रहा है। अब हिंदुओं के बीच गुस्सा इतना भर गया है कि MamataBanerjee को अब हिंदू तुष्टिकरण करने की जरूरत पड़, पड़ गई है और इसलिए MamataBanerjee बिल्कुल कंफ्यूज हैं कि इस समय क्या करें, क्योंकि जिन मुसलमानों से प्रेम करके जिनको अपने आस्तीन में पाला है, यानी कि ये आस्तीन का सांप बनाया है, वही आज MamataBanerjee को डसने के लिए तैयार है। मुसलमान MamataBanerjee के लिए उसी भस्मासुर की तरह बन गए हैं जो पहले तो वरदान मांगा और उसके बाद शंकर भगवान के ऊपर ही आगे चल दिया उन्हीं को भस्म करने के लिए। ये स्थिति पश्चिम बंगाल में MamataBanerjee की हो गई है और मुसलमान और हिंदू के बीच MamataBanerjee ऐसे फंस गई हैं कि अब वो छटपटाती हुई दिखाई पड़ रही हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।